हेलो बच्चों, हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 2.34 देखिए क्वेश्चन बड़ा आसान सा है। क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है आपसे? कह रहे हैं कि calculate the energy required for the process यानी एक प्रोसेस हमें दे रखी है और उसके लिए हमें कह रहे हैं कि एनर्जी हमें कैलकुलेट करनी है। प्रोसेस क्या है कि हीलियम प्लस था और उसमें से एक इलेक्ट्रॉन और रिमूव कर दिया इन्होंने और हीलियम टू प्लस बना दिया है। यानी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है, हमको उसको कैलकुलेट करना है। उसे हम लोग क्या बोलते हैं? आयनाइजेशन एनर्जी तो आयनाइजेशन एनर्जी हाइड्रोजन के लिए इन्होंने दे रखी है two point one eight ten की माइनस एटीन जूल एटम इनवर्स हमें इसके लिए निकालनी है। देखिए, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें सिंपल सा एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला हम लगाएँगे, उससे हमें एनर्जी कैलकुलेट हो जाएगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। ठीक है, सॉल्व करते हैं हम लोग। अब देखिए, हम लोग सॉल्व करते हैं इसे तो पहले हमें पता होना चाहिए कि एनर्जी कैसे हम निकालते हैं। तो अगर हम हाइड्रोजन की बात करें या हाइड्रोजन जैसे एटम की, तो अगर इलेक्ट्रॉन के लिए हमें निकालना है एनर्जी उसकी, तो फॉर्मूला हमारे पास होता है 2.18 माइनस का इंटू टेन की पावर माइनस की एटीन और Z square upon N square. ये हाइड्रोजन जैसे एटम का होता है। हमारे पास क्या दिया हुआ था? हमारे पास दिया हुआ था हीलियम, और हीलियम के ऊपर लगाया हुआ था इन्होंने एक प्लस, और हमें दे रखे थे कि इलेक्ट्रॉन एक निकल गया तो दो प्लस आ जाएँगे और एक इलेक्ट्रॉन इससे निकल गया। ये बात थी इसमें। अब देखिए, हीलियम अगर हम देखें, हीलियम प्लस, तो हीलियम प्लस देखें तो हीलियम जो होता है हमारा, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? दो। तो इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? दो होते हैं। लेकिन जब एक प्लस आ गया तो इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा? एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन कितने बचे अभी इसके अंदर? वन। अब अगर हम हाइड्रोजन देखें तो हाइड्रोजन का भी एटॉमिक नंबर वन होता है और इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? वन होते हैं। तो यानी जो हीलियम प्लस हमारा है ये किसके जैसा है? ये हाइड्रोजन जैसा एटम है। ठीक है, और हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए हम लोग ये फार्मूला यूज़ करने वाले हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कैसे यूज़ करेंगे। देखिए, ये हमारा है मान लीजिए न्यूक्लियस, और ये बाहर क्या है, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर चक्कर लगा रहा है। अब ये देखिए, अगर हम इसको एनर्जी दें तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए हमको एनर्जी लग रही है। ये देखिए, इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल रहे हैं हम लोग, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला जा रहा है। तो पहले देखिए, ये इलेक्ट्रॉन पहले शेल में था तो हम एन वन क्या ले सकते हैं, इसके लिए वन ले सकते हैं। अगर हम दोबारा दूसरी कंडीशन की बात करें तो दूसरी कंडीशन में इलेक्ट्रॉन कहाँ दिखाई देगा हमको, बाहर। अब बाहर देखिए बहुत बड़ा एरिया है, बहुत बड़ी दुनिया है हमारी, तो यहाँ पर इनफाइनाइट क्या होंगी, एनर्जी लेवल पॉसिबल है, बहुत सारी क्या है एनर्जी लेवल संभव है। तो हम एन टू क्या लेने वाले हैं, इनफाइनाइट लेने वाले हैं। ठीक है, अभी फॉर्मूला रखेंगे हम लोग। देखिए, कभी भी हम एनर्जी में जब चेंज निकालते हैं तो ई टू माइनस हम लोग ई वन कर लें।
यहाँ पर देखिए क्या होगा। E2 हमारा कितना दिया हुआ है? E2 में हम N2 रखेंगे और E1 में हम क्या रखेंगे? N1 formula same है। क्या फॉर्मूला होता है? माइनस का 2.18 और 10 की पावर माइनस एटीन जेड हीलियम के लिए एटॉमिक नंबर कितना होता है? दो होता है तो जेड की वैल्यू क्या रखेंगे हम लोग? टू की पावर टू हो जाएगी। अपॉन एन वन क्या रखेंगे? एन टू हम क्या रखेंगे? इनफाइनाइट इनफाइनाइट की पावर क्या हो जाएगी? टू ये हमारा हो गया E two minus E one भी तो है ई वन रखिए अब। ई वन क्या हो जाएगा? माइनस का two point one eight ten की पावर माइनस एटीन और जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी? हीलियम के लिए कितनी होती है? दो होती है तो दो ही रखेंगे यहाँ पर, टू की पावर टू हो जाएगी। और एन क्या रखेंगे हम लोग? एन टू हमारा हो जाएगा क्या? एन वन होगा यहाँ पर। एन वन कितना हो जाएगा? वन तो ये हो जाएगा वन का स्क्वायर। एन वन क्यों होगा? ये ई वन के लिए निकाल रहे हैं हम लोग। देखिए, इनफाइनाइट को हम डिवाइड करेंगे। इनफाइनाइट से किसी नंबर को तो कितनी आने वाली वैल्यू? ज़ीरो। तो ये पूरा टर्म हमारा ज़ीरो हो जाएगा। माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो ये वैल्यू हमें मिल जाएगी टू पॉइंट वन एट और टेन की पावर कितना आ जाएगा? माइनस एटीन। और जेड ये क्या है हमारा? टू टू की पावर टू कितना होता है? फोर। आंसर हमारा आएगा जूल पर एटम में, ठीक है? वन का तो वन ही रहता है। फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर एट ज़ा थर्टी टू का टू, थ्री आया फोर ज़ा फोर थ्री सेवन, फोर टू ज़ा एट और टेन की पावर माइनस एटीन। ये आ जाएगा हमारा जूल पर एटम। समझ में आया? ये हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ये तो हमसे पूछ रहे थे, हमसे कह रहे थे कि हीलियम के लिए जो हम ये इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं, इसके लिए एनर्जी कैलकुलेट करके बताइए, ये अपने निकाल लिया। अब इसमें एक हाइड्रोजन के लिए भी दे रखी हुई थी वैल्यू, देखिए यहाँ पर two point one eight ten की पावर माइनस एटीन दी हुई है। तो ये क्या है, ये दरअसल इन्होंने हाइड्रोजन की निकाल के बताई हुई कि हाइड्रोजन के लिए कितनी हुई, तो देखिए सही है, हाइड्रोजन के लिए भी यही होगा हमारा एनर्जी लेवल, इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा यहाँ से। देखिए हाइड्रोजन के लिए हम लोग एन टू कितना रखेंगे इनफाइनाइट, और यहाँ पे हम कितना रखेंगे वन, क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है वन, तो ये वैल्यू तो जीरो हो जाएगी इनफाइनाइट से डिवाइड करेंगे जब नंबर को। इसमें देखिए, इसमें क्या होगा, यहाँ पे वन रखेंगे तो ये तो पूरा वन वन हो जाएगा हमारा, ये हट जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो इतनी ही आ जाएगी वैल्यू, और इतनी ही दी हुई है टू पॉइंट वन टेन की power minus eighteen joule per atom hydrogen के लिए। समझ में आया? वीडियो अगर समझ में आई हो आपके, ये आपको क्वेश्चन समझ में आया हो, सोल्यूशन समझ में आया हो, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।